पाँच वर्ष की अनन्या और सात वर्ष का युवराज दोनों स्कूल से घर लौट रहे थे। बीच रास्ते में एक सेठ जिसको कुत्ते पालने का शौक था और वो इतना लापरवाह था कि उसके कुत्ते कहीं और घर के बाहर टहल रहे थे। दोनों बच्चों को देखा उन कुत्तों ने, पालतू कुत्तों ने, तो उन बच्चों के पीछे वो कुत्ते भाग गए। बच्चे इतने डर गए, भागते भागते रेलवे ट्रैक पर पहुंचे, क्योंकि उनको पीछे आ रहे उन दोनों कुत्तों से डर था। रेल की पटरियों पर अचानक से मालगाड़ी आई और युवराज और अनन्या उसी मालगाड़ी के शिकार हो गए। दोनों की इस दुर्घटना में वहीं पर मौत हो गई। घटना की जानकारी के बाद हर कोई व्यक्ति स्तब्ध रह गया और यही कहने लगा कि भला इन कुत्तों से कुत्तों से अच्छा कोई और जानवर पाल लेता ताकि इन दोनों मासूम बच्चों की जान बच जाती। ऐसा बताया जा रहा है कि दोनों आपस में भाई बहन हैं, दोनों घर लौट रहे थे स्कूल से। इस दरमियान दोनों कुत्ते जो एक सेठ के द्वारा पाले गए थे, वो दोनों कुत्ते उन बच्चों के पीछे भाग गए और वो बच्चे डरते डरते रेलवे ट्रैक पर पहुंचे और इस हादसे में ये घटना हो गई जो मैंने आपको सुनाई। यह घटना राजस्थान के जोधपुर के है। जोधपुर के माता का थान क्षेत्र की ये घटना है। घटना की जानकारी मिलने के बाद उन दोनों बच्चों के परिजन वहां पर जब पहुंचे तो रो रो के उन दोनों के बुरे हाल थे। इस खबर से मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा, अच्छी बात है आप शौक रखते हैं जानवरों का पालने, जानवरों को पालने का, अपने घर में कुत्ते बांध के रखते हैं। आमतौर पर हम लोग सुनते हैं कि एक जमाना हुआ करता था तब लोग अपने घरों में गायें पालते थे, उनका दूध पीते थे, लेकिन अब जमाना विपरीत है। कुत्ते तो पालते हैं अपनी वफादारी के लिए, लेकिन आप देखिए कि ऐसी इन्हीं कुत्तों की वजह से दो मासूम बच्चों की जान चली गई, भला उन पर क्या बीतती होगी। हालांकि उन परिवार के लोगों ने ये मांग की है कि जब तक इस प्रकार के पालतू जानवर, पालतू कुत्ते पालने वाले लोगों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी तब तक हम सब नहीं उठाएंगे। पुलिस ने समझाइश कर रही है और पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है। मैं हमारे जितने भी दर्शक देख रहे हैं उनसे एक अपील करना चाहूंगा, आपका जीवन है, आप क्या पालते हैं क्या रखते हैं, यह आपका निजी जीवन है, लेकिन इसमें भी सावधानी रखिएगा, क्योंकि आपके इन पालतू कुत्तों की वजह से किसी और अनन्या या युवराज की जान नहीं जाए। बस इस बात का ध्यान रखना है। धन्यवाद।